भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी जिस तरीके से विदेश की धर्ती पर जाकर वहां मौजूदा भारतियों को अपना महसूस करवाते हैं वो अंदार वाकई काभिले तारीफ है विलिपिन्स के दोरे पर पहुँचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने वहां की राजधानी में भारतियों मूल के लोगों से बेहत गर्म चोशी से मुलाकात की सबसे पहले पीएम ने वहां सभी से हाथ जोड़ कर नमसकार किया जिसके बाद स्टेज पर पीएम का स्वागत कर रही भारतिय युवती युकती कुमार भंडारी ने एक स्वागत गीत प्रस्तुत किया जिसके बोल सुनकर पूरा माहौल मोदी में हो उठा और खुद प्रधान मंत्री जैसे शर्म और खुशी के भाव लिए हस दिये हो आपको बता दें कि वो बोल जिससे सुनकर पीएम मोदी को शर्म आ गई थी वो असल में ट्विटर से चुड़े हुए थे वो बोल थे ट्विटर के ट्रेंड बने हैं आप विश्व के फ्रेंड बने हैं आप गजब के ग्रैंड बने हैं आप देश के ब्रैंड बने हैं आप और इसके बाद पूरे हॉल में बस एक ही आवाज गुझ रही थी और वो थी मोदी पस इसी पर PM के चहरे पर हलकी सी मुस्कान आई और उन्होंने सर नीचे करके मुस्कुराते हुए सभी का शुक्रियादा किया जैसे ही युकती का गाना खत्म हुआ वैसे ही उसने आ गया कर प्रधान मंतरी के पैर चुए और प्रधान मंत्री ने अपने कदम पीछे करके युक्ती को पैर ना चूने की बात कही भई शुरवात में तो पीम का स्वागत कर रही युक्ती दरा डर गई थी लेकिन बाद में पीम को मुस्कुराता देख युक्ती का होसला बढ़ गया अब एक और जहां भारत में गुजरात का रण शिड़ा हुआ है तो वहां दूसरी और पीम देश से बाहर फिलिपिन्स के दोरे पर अलग ही सुरों में मगने दिखाई दिये पाइनल काट निउस डेश